हेलो डियर, आप लोग को स्वागत करते हैं। जी भी एएनएम के कैंडिडेट है, पता है आप लोग को कि इससे पहले मैं आप लोग को जो है तैंतीस वीडियो तक मैं कर चुका हूँ। समझ गए कितने वीडियो? तैंतीस वीडियो। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो मैं पिछला दो तीन वीडियो से आपको लोग के लिए नोट्स तक के तौर पे जो है इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो लग रहा है उसको मैं लेकर आ रहा हूँ। बहुत लोग चॉइस कर भी रहे हैं, कह रहे हैं कि हाँ ठीक है इसी प्रकार से लाइए। तो मेरा लक्ष्य है चालीस वीडियो तक जो होगा इसी प्रकार से लाएंगे, फिर हम लोग जो है उसके बाद जो है एमसीक्यू के तरफ चलेंगे। ओके, तो चलिए अभी ये मेरा चौंतीसवां वीडियो है, इसके बाद लगभग छः वीडियो और आएगा जो इसी प्रकार के एक प्रकार से कहिए नोट्स के तौर पर या एक प्रकार से कहिए तो वन लाइनर के तौर पर यह रहने वाला है, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। ओके, चलिए करते हैं शुरू। मैं एक बात बार बार कहता हूं कि आप लोग अपने घर पे ज़रूर थ्योरी चीज़ को पढ़िए, थ्योरी से कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, थ्योरी से बहुत सारा चीज़ों में जो है आपको मदद मिलेगा। ओके, तो चलिए हम यहाँ पे शुरू करते हैं। देखिए आज हम लोग कुछ वायरस यानी वायरस से होने वाला कुछ जो है रोग के बारे में देखेंगे, क्योंकि आपके एग्जाम में वायरस, बैक्टीरिया ये सब से प्रश्न आना तय है, संक्रमण फैलाने वाला से, समझ गए। तो अगर आप Bihar ANM में चाहते हैं कि एक जॉब हमको, एक पोस्ट हमको मिले, तो आपको पढ़ना हंड्रेड परसेंट पड़ेगा। नहीं पढ़िएगा कोई नहीं आपको जॉब दिला सकता है। अगर आप इस धुन में हैं कि पैसा दे देंगे, ये दे देंगे, तो वो सब एक जो है ऐसे ही वाला बात है, कुछ होगा नहीं, समझ गए। चलिए पढ़ते हैं हम लोग। अब यहाँ पे देखिए इधर है वायरस कारण और इधर है रोग, समझ गए। अब देखिए आपको वायरस के नाम भी दे देगा, कहेगा कौन सा रोग होता है बताए, या फिर रोग का नाम दे देगा, कहेगा कि होने वाला वायरस के नाम बताए, ठीक है। चलिए कॉमन कोल्ड होता है, समझ गए। कॉमन कोल्ड जो होता है, जुकाम जिसको बोलते हैं, वह आपको राइनो वायरस के कारण होता है, समझ गए। कौन सा? राइनो वायरस के कारण होता है, इस चीज़ को ध्यान में रखना है। ओके, कोई दिक्कत नहीं। चलिए इन्फ्लुएंजा होता है जो कि मैक्सिको वायरस के कारण होता है, ध्यान में रखना है। इन्फ्लुएंजा वायरस कहीं कहीं दिया रहेगा तो वह भी सही होगा, और बाकी मैक्सिको वायरस के कारण यह होता है। येलो फीवर जिसे पित्त ज्वर कहते हैं, येलो फीवर जो है फ्लेवी वायरस के कारण होता है, समझ गए। फ्लेवी वायरस के कारण होता है येलो फीवर। मिजल्स जो होता है my dear, measles जो होता है मोरबेली वायरस होता है, समझ गए, समझ गए। मैं मोरवेली वायरस के कारण जो है आपके, या फिर कहीं कहीं जो है आपके खसरा के लिए पैरामिक्सो वायरस भी दिया रहेगा, समझ गए। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है। आगे है small pox. My dear small pox जो है आपका, वह स्मॉल पॉक्स वेरियोला वायरस के कारण होता है, समझ गए। स्मॉल पॉक्स जो होता है वह वेरियोला वायरस के कारण होता है। ओके, चिकन पॉक्स, समझ गए, चिकन पॉक्स जो होता है वैरिसेला जोस्टर वायरस के कारण होता है। पोलियो, पोलियो वायरस के कारण होता है, आप लोगों को पता है, समझ गए। हर्पीज जो वायरस होता है, सॉरी हर्पीज जो बीमारी होता है वह हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस के कारण होता है, पता है आप लोगों को। मम्प्स होता है मम्प्स वायरस के कारण। रेबीज होता है रेबिडो वायरस के कारण, समझ गए। Rabies rhabdo virus, mumps mumps virus, herpes herpes simplex virus, polio polio virus, chicken pox varicella zoster virus, समझ गए। आगे हम लोग यहाँ पे देखते हैं हेपेटाइटिस। हेपेटाइटिस में पांच प्रकार के होता है, A B C D E, ये पांचों में से कोई भी हो सकता है, समझ गए। एनसेफलाइटिस होता है जो कि आपके ब्रेन में सूजन पैदा करता है, इसे जापानीज एनसेफलाइटिस वायरस भी कहते हैं, समझ गए, जापानी एनसेफलाइटिस वायरस भी कहते हैं। एच I V AIDS होता है एच I V virus के कारण। और डेंगू होता है तो नॉर्मली हम इसको डेंगू वायरस भी कह सकते हैं, बट डेंगू जो है एडिस एजेप्टाई मच्छर के काटने से होता है, समझ गए। एडिस एजेप्टाई मच्छर के काटने से जो है आपका डेंगू होता है, समझ गए। कहीं कहीं डेंगू वायरस भी देता है तो आप घबराइएगा नहीं, ओके। चलिए, तो ये हो गया वायरस और उससे होने वाला रोग मैंने बता दिया। अब यहाँ पे मैंने आपको दे दिया, तो जब तक आप इसको दो बार नहीं ध्यान से देखिएगा, देखिए रटना अलग चीज़ है और किसी भी चीज़ को ध्यान से देखना अलग चीज़ है। ध्यान से जब तक आप नहीं देखिएगा तब तक जो है आपको दिक्कत ही होने वाला है, समझ गए। तो ध्यान से देखना बहुत ज़रूरी होता है, ओके। तो ध्यान से देखिएगा तो चीज़ें याद रहेगा, वरना ऐसे ही दिक्कत होगा, ओके। चलिए देखते हैं आगे। अब यहाँ पे एक चीज़ है, अब देखिए मैं आपको कुछ कुछ महत्वपूर्ण वन लाइनर के तरफ ले चलता हूँ। जैसे देखिए ओरल पोलियो वैक्सीन, इसको हम लोग शॉर्ट में ओ पी वी भी कहते हैं, ओके, ओरल पोलियो वैक्सीन। इसका खुराक दो बूंद होती है जिसे मुंह द्वारा पिलाया जाता है, समझ गए। अगर आपसे एग्जाम में पूछे कि ओ पी वी है, ओ पी वी किस रूट के द्वारा दिया जाता है, तो ओरल रूट, मुंह द्वारा पिलाया जाता है, दो बूंद जिंदगी का, ओके। ओरल पोलियो वैक्सीन की खोज उन्नीस सौ सत्तावन में सेबिन द्वारा की गई थी। इसे सेबिन प्रकार की polio vaccine, Sabin type polio vaccine भी कहते हैं। तो ये क्वेश्चन अच्छा है, ओरल पोलियो वैक्सीन की खोज कब की गई थी, किसके द्वारा, ये याद रखिएगा, okay. Hepatitis B vaccine, hepatitis B नामक खतरनाक बीमारी की रोकथाम हेतु उपयोग में ली जाती है। हेपेटाइटिस बी किसका रोग है? लीवर का रोग है, समझ गए, लीवर का रोग है। हेपेटाइटिस अभी ऊपर पढ़ाए हैं, पांच प्रकार के वायरस होता है, ए से लेकर ई तक होता है, समझ गए, याद रखिएगा, समझ गए। चलिए आगे है, यहाँ पे देखिएगा, इसकी खुराक zero point five M L होती है। इसे इंट्रामस्कुलर मार्ग I am root द्वारा लगाया जाता है। और यहाँ पे देख लीजिए मैंने क्या बताया कि हेपेटाइटिस बी वैक्सीन जो है वह हेपेटाइटिस बी नामक खतरनाक वैक्सीन बीमारी के लिए जो है उपयोग में लाया जाता है।
अब ये जो हेपेटाइटिस बी होता है इसका खुराक 0.5 एम एल होता है। यह इंट्रामस्कुलर I am के द्वारा दिया जाता है, याद रखिएगा। ओके, डीपीटी एक मिश्रित मिक्स प्रकार की वैक्सीन होती है। मिक्स मतलब इसमें डीपीटी तीन है, डिप्थीरिया, पर्टुसिस, टिटनेस, यह तीनों रोगों से बचाता है, जो तीन जानलेवा बीमारियों से रोकथाम हेतु उपयोग में लाया जाता है। ओके, आपके सामने है तीन खतरनाक बीमारी, गोलघोंटू, डिप्थीरिया, काली खांसी, पर्टुसिस, टिटनेस, टिटनेस, समझ गए, इन रोगों से बचाता है। मिजल्स एंड रूबेला एक टीका का टीका 9 माह तथा 16 से 24 माह के उम्र पर दिया जाता है। My dear, measles 9 माह, ठीक है, एंड मिजल्स एंड रूबेला का टीका 9 माह तथा 16 से 24 माह के उम्र पर दिया जाता है। इस चीज़ को ध्यान में रखना है आपको। ओके, मिजल्स एंड रूबेला का टीका एससी सबक्यूटेनियस रूट द्वारा लगाया जाता है, अर्धस्वत्वचीय जो कहते हैं, जिसकी खुराक 0.5 एम एल होती है। तो ये चीज़ ध्यान में रखना है कि measles and rubella subcutaneous route के द्वारा लगाया जाता है, जिसका खुराक डोज जो है 0.5 एम एल होता है। ओके, अब यहाँ पे है एमएमआर मिश्रित प्रकार की वैक्सीन है, जो तीन बीमारियाँ कम्युनिकेबल डिजीज से रोकथाम हेतु उपयोग में जो है ली जाती है। एमएमआर मम्प्स, मिजल्स, रूबेला, यही तीन बीमारी से बचाता है, समझ गए। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। आपके आगे सामने है, यहाँ पे स्पष्ट रूप से देख लीजिए क्या है यहाँ पे, बीसीजी बैसिलस कॉलमेंट ग्यूरिन, समझ गए। बीसीजी वैक्सीन को 2 डिग्री सेंटीग्रेड से 8 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर स्टोर कर कर रखा जाता है। तो ये भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि बीसीजी को कितने टेम्परेचर पर रखते हैं स्टोर करके, तो 2 से 8 डिग्री सेंटीग्रेड। ओके, प्रभावित प्रभाविता को बनाए रखने के लिए इसे प्रकाश से बचाकर रखना चाहिए, इफेक्टिव रहे इसके लिए इसे जो है हमको लाइट से बचा के रखना पड़ता है, समझ गए। चलिए, बीसीजी वैक्सीन के तनुकरण डिल्यूशन हेतु नॉर्मल सेलाइन नॉर्मल सेलाइन का यूज किया जाता है। तैयार वैक्सीन को 3 घंटे तक यूज में लिया जा सकता है, इसके बाद शेष वैक्सीन को फेंक दिया जाता है। तनुकरण का मतलब है कि बीसीजी का जो वैक्सीन होता है उसे हम लोग घोल जो तैयार करते हैं उसमें नॉर्मल सलाइन का उपयोग करते हैं, समझ गए। और जो तैयार वैक्सीन हो जाता है उसको हम तैयार करने से लेकर 3 घंटे तक यूज में कर सकते हैं, उसके बाद उसे फेंक देते हैं, ख़राब हो जाता है। ओके, बीसीजी वैक्सीन को लगाने के लिए ट्यूबरकुलिन सिरिंज का उपयोग किया जाता है, जिसमें 26 गेज वाली सुई लगी होती है। अब इस प्रकार से प्रश्न आपके पूछते हैं, पूछ देगा, अब कुछ नहीं पूछेगा, कहेगा कि बीसीजी में टीका लगाने में किस सिरिंज का इस्तेमाल करते हैं, तो ट्यूबरकुलिन सिरिंज होता है। पूछ देगा कि कितने गेज का होता है ट्यूबरकुलिन सिरिंज, तो 26 गेज वाली सुई होती है। तो ये सब एक एक अंदर से पूछेगा तो इसी प्रकार से प्रश्न पूछेगा, समझ गए। सीधा वो वाला जमाना गया कि बीसीजी का फुल फॉर्म क्या होता है, बीसीजी किस बीमारी से बचाता है, ये अब गया कहानी, समझ गए। आगे है बीसीजी वैक्सीन लगाने के लगभग दो तीन दो से तीन सप्ताह बाद टीकाकरण स्थल पर एक पेप्यूल, पेप्यूल उत्पन्न हो जाता है। मतलब जिस स्थान पर दिया जाता है ना, वहाँ पर एक पेपुल जो है उत्पन्न हो जाता है उस जगह पे जहाँ पे दिया गया रहता है। बीसीजी वैक्सीन लगभग 15 से 20 वर्ष के लिए सुरक्षा प्रदान करती है, समझ गए। बीसीजी वैक्सीन अगर बच्चा में कोई ले लेता है तो उसे 15 से 20 वर्ष यानी एडल्ट होते होते यह जो है उसे क्या करेगा, बचा कर रखता है। Oral polio vaccine OPV polio की रोकथाम हेतु दी जाती है, पता है। चलिए आगे हम लोग अब बढ़ते हैं। आगे क्या है आपके सामने है, देख लीजिए। नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल एनआईएस के अनुसार एक शिशु तथा बच्चे को ओरल पोलियो वैक्सीन की खुराकें निम्न समय सारणी के अनुसार दी जाती है। अब यहाँ पे इसका कहने का मतलब है कि राष्ट्रीय टीकाकरण सारणी के अनुसार शिशु तथा बच्चे को मुंह के द्वारा जो पोलियो वैक्सीन दिया जाता है उसका खुराक जो है निम्न समय सारणी के अनुसार दी जानी चाहिए, मतलब कितने कितने समय पर दी जानी चाहिए। पहला जो जीरो खुराक होता है वह जन्म के समय ही दे दिया जाता है, समझ गए। उसके बाद जो प्रथम खुराक होता है छठवें सप्ताह की एज पर, मतलब डेढ़ महीने पर। द्वितीय खुराक दस सप्ताह पर, तृतीय खुराक चौदह सप्ताह पर और बूस्टर जो है सोलह से चौबीस माह के एज पर। तो आपको ध्यान में रखना है, जन्म के समय के बाद छः वर्ष, फिर उसमें चार ऐड कीजिए दस, फिर चार ऐड कीजिए चौदह सप्ताह, और चौदह सप्ताह के बाद सीधे माह में जाइएगा सोलह से चौबीस माह के एज पर बूस्टर डोज। तो पूछ देगा कि ओपीवी जो वैक्सीन है उसका बूस्टर डोज कब देते हैं, तो सोलह से चौबीस माह पर। ओके, चलिए अब हम लोग यहाँ पे एक और प्रश्न और शानदार जो है हम लोग आ रहे हैं, कुछ चीज़ें पढ़ते हैं। कहता है उपकेंद्र सब सेंटर द्वारा प्रदान की जा रही स्वास्थ्य सेवाओं का मुख्य फोकस बीमारियों की रोकथाम पर होता है। हालांकि यहाँ उन्नयनात्मक, प्रोमोटिव, नैदानिक तथा कुछ मात्रा में उपचारात्मक स्वास्थ्य सेवाओं का समावेश भी किया गया है।
देखिए, सब सेंटर कोई बड़का जो है हब नहीं होता है ट्रीटमेंट का। यहाँ पे सिर्फ जो है बीमारियों की रोकथाम पर फोकस किया जाता है, समझ गए, जो कि आपके छोटे-छोटे लेवल पर गांव में होता है। और यह जो है प्रोमोटिव और डायग्नोस्टिक और तथा थोड़ा सा थेरेपेटिक प्रकार के स्वास्थ्य सेवा यह देता है, ज़्यादा नहीं दे पाता है। ओके, बेहतर प्राइमरी हेल्थ केयर सर्विस प्रदान करने के लिए पर बेहतर जो है प्राथमिक स्वास्थ्य सेवा प्रदान करने के लिए उद्देश्य से मैदानी इलाकों में तीस हज़ार की पॉपुलेशन पर एक पीएचसी स्थापित किया गया है। पहाड़ी तथा जनजातीय एरिया में यह पॉपुलेशन बीस हज़ार तक हो सकती है। ये सब आपको पता है कि पीएचसी का बेहतर अगर प्राथमिक स्वास्थ्य सेवा देना है तो उसके लिए पीएचसी की स्थापना किया गया है। जनसंख्या की बात किया जाए तो मैदानी एरिया में तीस हज़ार की जनसंख्या पर एक पीएचसी होता है। ओके, बात किया जाए एरिया जनजाति और पहाड़ी एरिया में तो यही बीस हज़ार के जनसंख्या पे होता है। अब इसी चीज़ को हम जो है आगे चलिए देखते हैं। कहता है एक पीएचसी के अंतर्गत पाँच से छः उपकेंद्र आते हैं। My dear, एक पीएचसी के अंदर जो है आपके कितने सब सेंटर होते हैं? पाँच से छः सब सेंटर होते हैं, याद रखिएगा। एक सीएचसी, अब यहाँ पे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर की बात आ गया है। अब एक कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जो होता है वह अस्सी से एक लाख बीस हज़ार के जनसंख्या पे होता है, समझ गए, इतना जनसंख्या को कवर करता है। मैदानी एरिया में यह संख्या एक लाख बीस हज़ार होती है, जबकि पहाड़ी एवं दूरवर्ती एरिया में यही संख्या अस्सी हज़ार पर होती है एक सीएचसी की, समझ गए। एक सीएचसी मतलब एक कम्युनिटी हेल्थ सेंटर चार पीएचसी के लिए रेफरल यूनिट का भी कार्य करता है। मतलब चार, एक सीधा समझिए ना कि एक सीएचसी के अंदर चार पीएचसी आएगा, समझ गए। और आप जान अभी देखे हैं कि बीस से लेकर तीस हज़ार के जनसंख्या पर पीएचसी होता है, इतना के जनसंख्या पर एक पीएचसी होता है, तो आप इसी में चार से गुना कर दीजिए ना तो कितना हो जाएगा, अस्सी और एक सौ बीस। तो यही तो सीएचसी वाला जो है आपका संख्या लेता है एक सीएचसी, तो आप ऐसे भी प्रमाणित कर सकते हैं। कम्युनिटी हेल्थ सेंटर पर तीस बेड की व्यवस्था होती है, मतलब जहाँ पे सीएचसी होता है यहाँ पे तीस बेड की व्यवस्था होती है। स्वास्थ्य देखभाल डिलीवरी तंत्र, हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम एक ऐसा तंत्र है जो देशवासियों की उनकी आवश्यकता अनुसार यथासंभव बेहतर स्वास्थ्य सेवाओं के लिए क्रियान्वयन से संबंधित है। मतलब स्वास्थ्य देखभाल डिलीवरी तंत्र देशवासियों की बेहतर देखभाल से संबंधित है। ओके, अब यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें और आपको यहाँ पे इंक्लूड करता हूँ। एक सब सेंटर तीन से पाँच हज़ार की जनसंख्या को कवर करता है। तभी आपको पता है कि एक पीएचसी के अंदर लगभग पाँच से छः जो है सब सेंटर होते हैं, समझ गए। तो छः से गुना कीजिए तो अठारह, अठारह से तीस हज़ार हो जाएगा, लगभग बीस से तीस हज़ार तो हम लोग देखे ही हैं पीएचसी का जनसंख्या, समझे ना। यहाँ स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने मतलब सब एक सब सेंटर पर एक सब सेंटर तीन हज़ार से पाँच हज़ार की जनसंख्या को कवर करता है। अब यहाँ स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने के लिए एक एएनएम तथा एक पुरुष स्वास्थ्य कार्यकर्ता कार्य करते होते हैं। तो अगर आप एएनएम का जॉब लीजिएगा तो आपको इसी सब सेंटर सब पर जॉब दिया जाएगा। और सब सेंटर और सब सेंटर इतना मस्त जॉब होता है नौकरी के लिए, क्या ही कहे। जाना है, हाजिरी बनाना है, मरीज दो चार गो आ गया आ गया, दवाई दे दीजिए, खेला हो गया ख़त्म, आनंद का जीवन होता है। एक रूम में बैठिए, हप गप कीजिए और आ जाइए, मस्त होता है सब सेंटर पर नौकरी करना, क्योंकि उतना खोजने पुछारने वाला कोई रहता नहीं है। जाइए अपना मन से, अपना मन से आइए, दो चार आदमी आएगा उसको दे दीजिए दो चार गो दवाई जो है, बस बात ख़त्म, समझ गए। तो बहुत अच्छा होता है। सीएचसी को पत्थर, प्रथम रेफरल यूनिट भी कहा जाता है। यहाँ बेहतर स्वास्थ्य सेवाओं के क्रियान्वयन सुनिश्चित करने के लिए विशेषज्ञ डॉक्टर, नर्स ग्रेड ए प्रथम, नर्स ग्रेड द्वितीय, लैब टेक्नीशियन, रेडियोग्राफर, फार्मासिस्ट आदि कार्य करते हैं। तो my dear, मेरा यही लक्ष्य है कि आप लोग को जॉब हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो लोग हमसे जुड़े हैं उन लोगों को जॉब हो और उन लोगों को उज्जवल भविष्य का मैं कामना भी करता हूँ, ये प्रार्थना करता हूँ भगवान से कि जो भी लोग हमसे जुड़े हुए हैं उन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जो है सफलता मिले और मेरा भी नाम चले और उन लोगों को भी जो है भविष्य उज्जवल हो जाए, ताकि आगे जीवन में कष्ट ना हो, समझ गए। तो ये सब चीज़ें हैं और इसके लिए मैं यही कहूँगा प्लीज़ एक बार और कि आप एक बार और खुद से पढ़ना कोशिश कीजिए, थोड़ा सा और दो महीना मेहनत कर लीजिएगा ना तो शायद आपका ज़िंदगी संवर सकता है। और ज़िंदगी एक बार अगर संवर गया तो यह परमानेंट जॉब आपके ज़िंदगी से कभी नहीं जाएगा, फिर मौज मस्ती में ज़िंदगी आपका कटते रहेगा और आपके परिवार का भी भला हो जाएगा। तो इसलिए थोड़ा सा मेहनत कीजिए, परिवार को भी थोड़ा सा जो है आप अपने ओर थोड़ा सा रिझाइए कि हमें कुछ दिन समय दीजिए, पढ़ने दीजिए। मानते हैं बहुत लोग हाउस वाइफ होंगे जिनको पढ़ने में दिक्कत हो रहा होगा, लेकिन दिक्कत को ही सामना करते हुए अगर आप आगे निकलते हैं तो फिर आपका जीवन बेहतर होगा। तो थोड़ा अपने फैमिली को भी जो है सपोर्ट मांगिए कि थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए, एक दो महीना संभालिए काम को, तब तक हम कुछ पढ़ते हैं अपने समय पर, एक दो घंटा डेली पढ़ने की प्रयास कीजिए, खुद से ध्यान लगाकर थ्योरी पेपर को। और बाकी तो मोबाइल से तो आप जब मन तब पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन खुद से भी पढ़ने का प्रयास कीजिए, क्योंकि आपको थ्योरी पोर्शन अच्छा रहेगा तो आप किसी भी प्रकार के क्वेश्चन को बना दोगे, समझ रहे हैं। तो यही चीज़ें हैं। बाकी चलिए मिलेंगे, कोशिश जारी है, कोशिश करते हैं कि आप लोग को बेहतर से बेहतर कंटेंट दे जिससे कुछ सीखे और एग्जाम में आए तो आप बना सके। ओके, मिलेंगे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, धन्यवाद।